Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे एसबीआई क्लर्क 2016 के कुछ रियल क्वेश्चंस, और इन क्वेश्चंस की मदद से डेफिनेटली आपको काफ़ी कॉन्फिडेंस आएगा और एक आइडिया लगेगा कि किस तरह के क्वेश्चंस इस समय एसबीआई क्लर्क एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं इन क्वेश्चंस को। देखिए, ये कुछ स्पॉटिंग के क्वेश्चंस मैंने लिए हैं और ये एसबीआई क्लर्क 2016 के रियल क्वेश्चंस हैं, तो इनसे आपको एक आइडिया लगेगा कि किस तरीके से आपको अपनी प्रिपरेशन करना है। तो देखिए, ये कि सेंटेंस दिया है और इसमें पांच पार्ट हैं। पांचवा पार्ट इसमें नो एरर का है और जिस भी पार्ट में इसमें एरर है वही इसमें आपका आंसर होगा। अब देखिए, इस सेंटेंस को यदि आप पढ़ें यहाँ से, Harshvardhan said he was looking forward to serve his route as he had spent the first fifteen years of his life in the street of old Delhi. देखिए, इस तरह के सेंटेंसेस में आपको क्या करना है कि जितने भी ये पार्ट हैं इसमें इसमें पांच पार्ट हैं, तो पांचों पार्ट्स को आपको इंडिविजुअली हैंडल करना है। ठीक है, एक एक पार्ट को आपको देखते जाना है और जिस पार्ट में आपको एरर नहीं लग रही है उसको छोड़ के फिर आगे बढ़ना है आपको। मतलब एक एक पार्ट को आपको इंडिविजुअली देखना है और तेजी से देखना है। ठीक है, ये इसका अप्रोच होता है। अब देखिए, यहाँ पर देखिए हर्षवर्धन सैड, ठीक है, यहाँ पर सैड आया है तो यहाँ पर वॉज आया है, ये जो कि सही है, ही के साथ यहाँ पर वॉज आया है। अब यहाँ पर देखिए लुकिंग फॉरवर्ड टू, ठीक है, अब इंग्लिश में क्या होता है, कुछ प्रपोजिशनल फ्रेजेस होते हैं, जैसे प्रपोजिशंस होते हैं आपका इन हुआ, इन टू हुआ, टू भी एक प्रपोजिशन है, ठीक है, फॉर हुआ, अपॉन हुआ। तो ये जितने भी प्रपोजिशंस हैं इन सभी के बाद या तो हम नाउन लगाते हैं या वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगाते हैं। एक ये फैक्ट आप याद रखिए, ठीक है, प्रपोजिशन या प्रपोजिशनल फ्रेज। अब जैसे ये क्या है, लुकिंग फॉरवर्ड टू क्या है, लुकिंग फॉरवर्ड टू में टू एक प्रपोजिशन है, ठीक है, और लुकिंग फॉरवर्ड टू पूरा का पूरा अगर मिला के देखा जाए तो इसको हम बोलेंगे प्रपोजिशनल फ्रेज। टू एक प्रपोजिशन है और लुकिंग फॉरवर्ड टू एक प्रपोजिशनल फ्रेज है, ठीक है। तो प्रपोजिशन और प्रपोजिशनल फ्रेजेस के बाद हम या तो नाउन लगाएंगे या वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगाएंगे। अब वर्ब की जो आईएनजी फॉर्म होती है उसको हम बोलते हैं जेरंड, वो भी एक नाउन फॉर्म ही होती है, ठीक है। तो इसको मैं थोड़ा सा डिटेल में आपको ग्रामर सेक्शन में अलग से पढ़ाऊंगा, लेकिन यहाँ पर आप ये पढ़ें कि प्रपोजिशन और प्रपोजिशनल फ्रेजेस, जैसे लुक फॉरवर्ड टू एक प्रपोजिशनल फ्रेज है, रिलेटेड टू एक प्रपोजिशनल फ्रेज है, विद ए व्यू टू एक प्रपोजिशनल फ्रेज है, तो इन सभी के बाद आपको वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगाना है। अब यहाँ पर look forward to, looking forward to तो इसलिए आया है क्योंकि ये सेंटेंस पास्ट कंटिन्यूस टेंस है, इसलिए यहाँ पर हम लुकिंग फॉरवर्ड टू बोल रहे हैं। लेकिन लुकिंग फॉरवर्ड टू के बाद यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर सर्व लिखा हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पर यही वर्ड आपका गलत है, इसके स्थान पर आपको सर्विंग यहाँ पर बोलना पड़ेगा। तो ये तीन प्रपोजिशनल फ्रेज मैंने आपको बताए हैं अभी, look forward to, with a view to और रिलेटेड टू, इन सभी के बाद आपको वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगाना है।
और जितने भी प्रपोजिशंस होते हैं, जैसे इन हुआ, इनटू हुआ, ऑन हुआ, फॉर हुआ, अपॉन हुआ, बिफोर हुआ, आफ्टर हुआ, इन सभी के बाद भी आपको या तो नाउन लगाना है या वर्ब की आई फॉर्म लगाना है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर सीखनी है। तो इसमें जो गलती है वो किस पार्ट में गलती है? इसमें बी पार्ट में गलती है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में आपका जो आंसर होगा वो क्या होगा? बी होगा। अब आगे देखिए, यहाँ पर इसमें हेड लगा है और हेड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है जो कि सही है। तो इस तरीके से आपको एक एक क्वेश्चन को एनालाइज करना है, तभी आप सही आंसर तक पहुंच पाएंगे कि कहां पर कौन सी वर्ब की फॉर्म आएगी। यहाँ पर हेड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है, यदि यहाँ पर स्पेंड होता तो ये गलत हो जाता, स्पेंट लगा है जो कि थर्ड फॉर्म है जो कि सही है, ठीक है। The first, first से पहले द लगा है जो कि सही है, क्योंकि जो ऑर्डिनल नंबर होते हैं first, second, third, fourth, fifth, इनसे पहले हम द लगाते हैं, तो ये सही है यहाँ पर, ठीक है। स्ट्रीट्स ऑफ ओल्ड दिल्ली, यहाँ पर स्ट्रीट से पहले द लगा है, ये इसलिए सही है क्योंकि यहाँ पर हम उसको स्पेसिफाई कर रहे हैं कि कौन सी streets, streets of old Delhi की हम बात कर रहे हैं, कोई भी स्ट्रीट की बात नहीं कर रहे, स्ट्रीट्स ऑफ ओल्ड दिल्ली की बात कर रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पर द लगा हुआ है। तो इस तरीके से रिमेनिंग सेंटेंसेस में कोई गलती नजर नहीं आ रही है, लेकिन ग्रामर के हिसाब से लुक फॉरवर्ड टू जो है वो एक प्रपोजिशनल फ्रेज है और उसके बाद यहाँ पर आईएनजी फॉर्म लगना चाहिए, ठीक है। तो I hope it is clear to you. और इस तरीके से मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। अब इस तरीके से यदि आप पढ़ते हैं तो एक ही एरर की मदद से काफ़ी सारे एरर्स आपके uh, बन जाएंगे। अब देखिए दूसरा सेंटेंस देखते हैं। A family office has to execute, ठीक है, एक फैमिली ऑफिस को, एक फैमिली ऑफिस को, यहाँ पर ए जो है वो सही लगा है, हैज टू जो है इसके बाद हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं जो कि सही है, ठीक है। ऑल टास्क मतलब पूरे काम, एक फैमिली ऑफिस को एग्जीक्यूट करने होते हैं सारे काम, सारे काम किससे संबंधित होते हैं? Related to. अब देखिए रिलेटेड टू मैंने अभी प्रीवियस स्लाइड में क्या बताया था आपको कि रिलेटेड टू एक प्रपोजिशनल फ्रेज है, तो चूंकि ये प्रपोजिशनल फ्रेज है इसलिए इसके बाद यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आईएनजी फॉर्म आएगी। तो इसमें भी आपका वही सेम एरर है। और ये क्वेश्चन, दोनों क्वेश्चन जो है, ये सारे दस क्वेश्चन इसमें मैंने लिए हैं, ये दो हज़ार सोलह के एसबीआई clerk के रियल क्वेश्चंस हैं। तो जैसे ही इस सेंटेंस में कहीं पे भी आपको एरर मिलती है, ये जरूरी नहीं है कि आप पूरा सेंटेंस पढ़ें, क्योंकि एग्जाम में इतना टाइम नहीं होता कि आप पूरा सेंटेंस पढ़ें। यदि कहीं पर भी आपको, आप स्पॉट करते हैं उस एरर को, तो बस वहीं पर लगा के उसको आपको आगे बढ़ना है, लेकिन आपको श्योर होना चाहिए कि यही इसमें एरर है। <clears throat> तो यहां पर इसमें ये इसमें एरर है। A family office has to execute all task related to managing the wealth of the upper rich family. तो इसमें भी आपका बी पार्ट में एरर है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, service providers in the financial industry specially private banks and wealth management firms are. देखिए आर का प्रयोग सही है क्योंकि दो चीजें जुड़ी हुई हैं यहाँ पर, एक प्राइवेट बैंक्स और एक वेल्थ मैनेजमेंट फर्म्स, ये दो चीजें जुड़ी हुई हैं, तो इसलिए इसलिए यहाँ पर ये आर का प्रयोग जो है ये सही है।
ठीक है, आर के बाद हमने क्या लगाया है, are forced to standardize, are increasingly forced to standardize. मतलब सर्विस प्रोवाइडर्स जो हैं, जैसे फाइनेंशियल सर्विस प्रोवाइडर जो हैं, जैसे फाइनेंशियल इंडस्ट्री है और आपका जैसे प्राइवेट बैंक्स हैं और वेल्थ मैनेजमेंट फर्म्स हैं, ये दिन पर दिन इनको फोर्स किया जा रहा है। ठीक है, they are increasingly forced to standardize their products, कि वो अपने प्रोडक्ट को स्टैंडर्डाइज करें। जैसे एचडीएफसी बैंक का एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट है तो वो एचडीएफसी बैंक का ही होना चाहिए, एसबीआई का है तो वो एसबीआई का ही होना चाहिए। स्टैंडर्डाइज का मतलब है कि आप अपना एक एक अलग से उनका एक ब्रांड होना चाहिए, तभी वो अपने प्रॉफिट को ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। ऑप्टिमाइज का मतलब ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। ऑप्टिमाइज टू के बाद यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगेगी और ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगी है जो कि सही है। ठीक है, और यहाँ पर हो सकता है आपको थोड़ा समझ में ना आ रहा हो। Management firms are increasingly forced, मतलब ये एक्चुअली पैसिव वॉइस है। इंक्रीजिंगली फोर्स मतलब उनको फोर्स किया जा रहा है, उनको दूसरी सर्कमस्टेंसेस के द्वारा, बाहर की एक्सटर्नल सर्कमस्टेंसेस के द्वारा उनको फोर्स किया जा रहा है कि वो अपने प्रोडक्ट्स को स्टैंडर्डाइज करें ताकि वो अपने प्रॉफिट्स को ऑप्टिमाइज कर सकें। ठीक है, ये इस सेंटेंस का मतलब है। तो यहाँ पर जैसे आर लगा है तो आर के बाद यहाँ पर फोर्स क्यों लगा है, फोर्सिंग क्यों नहीं लगा? क्योंकि ये पैसिव वॉइस है। पैसिव वॉइस में हम क्या करते हैं, इज एम आर के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। ठीक है, जैसे यदि आप बोलें कि I am forced, तो इसका मतलब है कि मुझे फोर्स किया जा रहा है। ठीक है, I am compelled, इसका मतलब है कि मुझे कंपेल किया जा रहा है किसी के द्वारा। पैसिव वॉइस में कोई ना कोई एक्सटर्नल एजेंट होता है, ये हमेशा आप ध्यान रखें। एक्टिव वॉइस में जो सब्जेक्ट होता है वो खुद ही काम करता है, जबकि पैसिव वॉइस में उस सब्जेक्ट के ऊपर काम किया जाता है। ठीक है, जैसे यदि एक्टिव वॉइस में मैं बोलता हूं आपको, जैसे I teach, तो इसका क्या मतलब हुआ, मैं पढ़ाता हूं। और यदि मैं बोलूं कि I am taught, ये पैसिव वॉइस है, तो I am taught का क्या मतलब हुआ, I am taught का मतलब हुआ कि मुझे पढ़ाया जाता है किसी व्यक्ति के द्वारा। ठीक है, तो पैसिव वॉइस में हमेशा कोई ना कोई एजेंट, एक्सटर्नल एजेंट रहता है जिसके द्वारा उस सब्जेक्ट के ऊपर काम किया जाता है। ठीक है, ये मैं बहुत डिटेल में आपको पढ़ा रहा हूं। तो यहां पर चूंकि फोर्स इसलिए आया है क्योंकि ये पैसिव वॉइस है, फर्म्स आर इंक्रीजिंगली फोर्स्ड। ठीक है, फोर्सिंग नहीं आएगा क्योंकि ये एक्टिव वॉइस नहीं है, ये पैसिव वॉइस है, इसलिए यहाँ पर थर्ड फॉर्म हमने लगाया है। और चूंकि यहाँ पर ये टू लगा है तो टू के साथ यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी। और देयर इसलिए आया है क्योंकि दो सब्जेक्ट्स है ना, एक प्राइवेट बैंक है और एक वेल्थ मैनेजमेंट फर्म है, तो इसलिए देयर आया है। और टू के साथ ऑप्टिमाइज वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई है। तो यहाँ पर गलती क्या है, यहाँ पर कोई गलती नहीं है इस सेंटेंस में। इस सेंटेंस में आपका आंसर होगा ई, यानी नो एरर। इस तरीके से इन सेंटेंसेस को आपको करना है।
अब ये सेंटेंस देखिए, सोशल और impact funds are private equity like funds. देखिए इस सेंटेंस को आप ध्यान से पढ़ें पूरे सेंटेंस को, और थोड़ा सा मैं आपको टाइम दे रहा हूँ, इस सेंटेंस को पढ़ें आप आराम से और देखिए इसमें आप गलती निकालिए कहाँ इसमें गलती हो सकती है। आप थोड़ा सा इस वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं और उसके बाद इसमें आप देखेंगे गलती कहाँ हो रही है इसमें। देखिए आप इसमें जब दो चीज़ों को हम जोड़ते हैं तो या तो उनको और से हम कनेक्ट करते हैं या एंड से कनेक्ट करते हैं, ठीक है। तो सपोज ए और बी को मैं एंड से जोड़ता हूं तो वो दो चीज़ें बन जाएंगी, ए एंड बी। और अगर मैं कहता हूं कि ए और बी, तो इसका मतलब है कि दोनों एक ही चीज़ है, ठीक है, क्योंकि और का मतलब होता है या, या तो ए या फिर बी, मतलब एक बार में आप एक ही चीज़ ले रहे हैं। और यदि आप बोलें कि ए एंड बी, मतलब एक बार में आप दोनों चीज़ें ले रहे हैं। तो यहाँ पर आपका सोशल और इम्पैक्ट फंड्स का क्या मतलब है कि ये एक ही चीज़ है, सोशल और इम्पैक्ट फंड्स। जब ये एक ही चीज़ है तो यहाँ पर फिर आर नहीं आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, इज आएगा। बस ये आपकी गलती निकल गई और इसमें आप श्योर हैं कि यही इसमें गलती है, अब आपको आगे नहीं बढ़ना है। एग्जामिनेशन हॉल में पूरा सेंटेंस पढ़ने की आपको ज़रूरत नहीं है, जैसे ही आपको क्लियर होता है कि यहाँ पर ये गलती निकल रही है, बस वहीं पर आपको लगा के आगे बढ़ना है। तो इसमें आपका क्वेश्चन नंबर फोर में आपका आंसर क्या होगा, आपका आंसर होगा ए। अब देखिए एक ये सेंटेंस है वाइल, इसको भी आप पढ़ें, वीडियो को आप पॉज कर दें और इसको आप पढ़ें और इसमें गलती निकालें। While residential land purchases have benefited many investors, buying land can be risky specially for a NRI. NRI क्या होता है? नॉन रेसिडेंट इंडियन, जो देश से बाहर रहते हैं उनको हम बोलते हैं नॉन रेसिडेंट इंडियंस। तो इस सेंटेंस का मतलब क्या है? देखिए इस सेंटेंस का मतलब ये है कि while residential land purchases have benefited many investors, एक तरफ देखिए वाइल से हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर, वाइल से हम कॉन्ट्रास्ट दिखा रहे हैं कि एक तरफ तो काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स के लिए लैंड परचेज को खरीदना फ़ायदेमंद रहा है, दूसरी तरफ एनआरआई के लिए लैंड परचेज करना रिस्की हो सकता है। ये इस सेंटेंस का मतलब है, ठीक है। While residential land purchases, land purchases मतलब जमीन को खरीदने का जो प्रोसेस है, ये एक नाउन है यहाँ पर। While residential land purchases have, have इसलिए आया है क्योंकि यहाँ पर परचेजेस लगा हुआ है। While residential land purchases have, have इसलिए आया है क्योंकि ये, ये आपका प्लूरल है, ठीक है। और बेनिफिटेड इसलिए आया है क्योंकि हैव के साथ हम क्या लगाते हैं, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। मैनी इन्वेस्टर्स, और यहाँ पर एक्चुअली कॉमा होना चाहिए, buying land can be risky specially for NRI. तो इस सेंटेंस को आप पूरा पढ़ें और इसमें आप गलती निकालें कहाँ पर गलती हो सकती है। देखिए कोई भी ऐसा वर्ड जो वॉवेल साउंड से शुरू होता है, ठीक है, जैसे यदि मैं बोलता हूं आपसे एस पी, तो एस की जो साउंड है वो किसकी साउंड है? ए, ए बोल रहा हूं मैं शुरू में, तो ए मतलब बॉबिल की साउंड। पी में बॉबिल की साउंड कहां आ रही है? पी में तो पा बोल रहा हूं मैं, ठीक है। यदि इसी तरीके से यदि मैं एक्स बोलूं, ए, शुरू में ए आ रहा है, ठीक है, तो ए क्या हुआ? बॉबिल हुआ। उसी तरीके से यदि मैं एन बोलूं तो एन को मैं कैसे लिखूंगा? एन को मैं ऐसे ही तो लिखूंगा हिंदी में, एन, ये एन लिख दिया मैंने, तो एन में शुरू में क्या आ रहा है? बॉबिल आ रहा है, ए आ रहा है, ठीक है। तो बॉबिल साउंड से पहले हम क्या लगाते हैं? बॉबिल साउंड से पहले हम एन लगाते हैं, ए नहीं लगाते। तो इसलिए यहाँ पर एनआरआई से पहले इसमें एन आएगा, ए नहीं आएगा, ठीक है। अब स्टूडेंट क्या करेगा? स्टूडेंट पूरे सेंटेंस को पढ़ता रहेगा और बड़ी बड़ी जगह एरर देखेगा, बेनिफिटेड में कोई एरर देखेगा, यहाँ देखेगा, वो इस चीज़ को इग्नोर कर देगा, जबकि गलती इसमें यहाँ पर है, ठीक है। तो इसमें आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर फाइव में आपका? क्वेश्चन नंबर फाइव में आंसर होगा आपका डी, ठीक है। इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको करना है। देखिए ये दूसरी तरीके के क्वेश्चन है और ये एसबीआई clerk में आते हैं। इस तरह के क्वेश्चन पीओ में नहीं आते, ये एसबीआई मतलब bankclerk के जो एग्जाम्स होते हैं उनमें आते हैं। इसमें एक सेंटेंस दिया है और इसमें चार वर्ड को पिक कर किया गया है और चार वर्ड को बोल्ड किया गया है। तो चार वर्ड में क्या हो सकता है? चार वर्ड की या तो स्पेलिंग गलत होगी किसी एक वर्ड की, या फिर वो वर्ड इनएप्रोप्रिएट होगा, वहां पर वहां पर सेंटेंस के हिसाब से वो गलत होगा। अब इसमें देखिए आप, कंप्लीटर की स्पेलिंग सही है, ठीक है, कंप्लीटेड की स्पेलिंग सही है, रेस, रेस की स्पेलिंग बिल्कुल सही है, लेकिन एक्सेप्शन का क्या अर्थ होता है? एक्सेप्शन का अर्थ होता है अपवाद, ठीक है। कोई भी ऐसी चीज जो सारे रूल्स को फॉलो नहीं करती उसको हम बोलते हैं एक्सेप्शन। तो एक्सेप्शन की स्पेलिंग ये सही है, इस एक्सेप्शन की स्पेलिंग ये गलत है, E X E P T I O N होता है, ठीक है। तो इसमें आंसर क्या होगा आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स में? क्वेश्चन नंबर सिक्स में आंसर होगा आपका डी, ठीक है। इस तरीके से इनको निकालना होता है आपको। अब यहां पर देखिए आप, पुअर पोस्चर, पोस्चर की स्पेलिंग सही है, lead L double E D होता तो गलत हो जाता, ये सही है लीड, मस्कुलर सही है, प्रॉब्लम सही है। तो इसका आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर सेवन का? क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर होगा आपका ऑल करेक्ट, ठीक है। तो इस तरीके से तेजी से आपको करना है क्योंकि आपको 20 मिनट में 30 क्वेश्चन करना है और आपका टारगेट होना चाहिए मिनिमम 22-23 नंबर, 30 में से मिनिमम 22 से 23 नंबर। मैथ्स में आपको लाना है मिनिमम 25 से 28 के बीच में, रीजनिंग में भी 25 से 28 के बीच में, और इंग्लिश में आपको लाना है 20 से 22 के बीच में मिनिमम, मिनिमम ये आपको बता रहा हूँ। और आपका जो, जो, जो टोटल स्कोर होना चाहिए वो होना चाहिए 75 से 80% के बीच में, यदि आपको सिलेक्शन लेना है तो। आप सोच रहे हैं कि 50-60% पे हो जाएगा तो पॉसिबल नहीं है। मिनिमम 75 से 80% तक आपको टारगेट करना चाहिए, प्री में भी और मेंस में भी, ठीक है। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को करना है आपको। अब ये क्वेश्चन देखिए, पॉम्प, पंप की स्पेलिंग सही है, ऑफ की स्पेलिंग सही है, रिजल्ट की स्पेलिंग सही है, लेकिन मैकेनिकल की स्पेलिंग देखो आप ध्यान से, मैकेनिकल की स्पेलिंग गलत है।
ठीक है, थोड़ा सा ध्यान से इसको आपको करना पड़ेगा, तभी आप इस तरह की एरर्स निकाल पाएंगे। तो इसमें गलती क्या है आपकी, इसमें मतलब आंसर क्या होगा, इसमें आंसर होगा डी। यहां पर आ जाओ, <clears throat> यहां पर आप देखो प्रिंसिपल की स्पेलिंग सही है, पॉम्पस की स्पेलिंग सही है, पोर्टल्स ऑफ लर्निंग की स्पेलिंग सही है, स्पीच की स्पेलिंग देखो आप, स्पीच में क्या आता है, S P double E C H आता है, तो ये गलत है। यहाँ पर, यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका, यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा सी। सी क्यों होगा, बी होगा, ठीक है ठीक है, बी होगा इसमें, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में आंसर होगा बी। ये क्वेश्चन देखिए आप, coping with her mother long illness was heavy load to bear. इस सेंटेंस का मतलब क्या है, इस सेंटेंस का मतलब है कि उसकी मदर की जो लॉन्ग इलनेस थी उसके साथ उसको सहन करना एक, एक बड़ा लोड था जिसको सहन किया जा सकता था, जिसको सहन नहीं किया जा सकता था, ठीक है। टू बेयर का मतलब होता है सहन करना, लोड मतलब वजन, इलनेस मतलब बीमारी, कोप का मतलब होता है सहन करना, कोप विद का मतलब होता है किसी चीज़ को डील करना या उससे उसको सहन करना। लेकिन कोप में C O P I N G होता है, C O P E I N G नहीं होता, ठीक है। तो यह आंसर क्या हो गया इसमें, ए इसमें आपको आंसर हो गया। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको करना है। ये रियल क्वेश्चंस, अ, मैंने आपको करवाए हैं। आपको कोई भी फीडबैक देना है या आपको मेरी तरफ से कोई भी सपोर्ट चाहिए तो इस ईमेल आईडी के थ्रू आप सपोर्ट ले सकते हैं और इस कॉल एंड व्हाट्सएप नंबर पर आप मुझे कॉल भी कर सकते हैं। यदि आपको इस वीडियो क्लास में किसी भी क्वेश्चन को समझाने में कोई भी एरर लगी हो, कोई भी गलती लगी हो, तो मुझे इस ईमेल आईडी पर आप इंडिकेट कर सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you. Record ही नहीं हो पाया।